Audio Jungle. Audio Jungle.
इस समय हम मौजूद हैं शाहदरा में और बात करें कि पॉल्यूशन लेवल की तो जिस तरह से अभी कल दिवाली का त्यौहार जो निकला है, उसके बाद से जो पॉल्यूशन लेवल है वो और ज़्यादा बढ़ गया है। इसकी वजह से सांस लेने में भी लोगों को दिक्कत होती है। तो उसी के चलते हम आज पहुँचे हैं शाहदरा में सुदेश सूद जी के पास और उनसे हम जानेंगे कि जो पॉल्यूशन लेवल बढ़ा है और जो पटाखे, जो ग्रीन पटाखे छोड़कर बाकी पब्लिक ने जो ज़्यादा पटाखे जलाए हैं तो उसका कितना असर देखने को मिला। सर नमस्कार, आपका स्वागत है चैनल में। सर बात करें आज जो अभी दिवाली का त्यौहार कल निकला है और बात करें इतने पटाखे जलाए हैं, ग्रीन पटाखे नहीं जलाए हैं, तो क्या कहना चाहेंगे आप?
नहीं, ये सरकार ने गलत किया है। ग्रीन पटाखों के लिए लाइसेंस ज़्यादा से ज़्यादा इशू कर देते, जिससे कि छोटे बच्चों का मनोरंजन हो जाता और दिवाली मन जाती। तो मैं सभी को पहले तो आपके चैनल के माध्यम से दीप उत्सव की हार्दिक सभी को शुभकामनाएँ देता हूँ। और मेरी अपनी राय ये है कि जब तक हम ग्रीन पटाखों के लिए सुविधाएँ नहीं देंगे बच्चों के पटाखों के लिए, लेकिन अब कल की तारीख के अंदर करीबन करीबन नहीं तो पिछले कई सालों से भी ज़्यादा पटाखे और बम फूटे हैं, जो बिल्कुल मानव जाति के लिए, मानवता के लिए शर्मसार करने वाली बात है, क्योंकि इससे कितना पोल्यूशन हुआ है। दम घुटने जैसी संभावनाएँ पेपर के अंदर आ चुकी है। गला घोटो, दम घोटो, यानी कि कितना बड़ा नुकसान है हमारी आने वाली पीढ़ी के लिए। हम खुद ही अपने हाथों से इतना पोल्यूशन कर रहे हैं तो ये गलत है। एक युद्ध स्तर पर अगर हम किसी देश से युद्ध करते हैं तो इतना पटाखा तो हम उस टाइम इस्तेमाल कर सकते हैं जितना अब हम खुद यहाँ इस्तेमाल कर रहे हैं और अपने लोगों के लिए कर रहे हैं पोल्यूशन के रूप में। अब पुराली जलने लगेगी धीरे धीरे करके तो हमारा क्या होगा? तो ये सारा जो सांस हम हवा के साथ ले रहे हैं, इसमें हम जहर ले रहे हैं। तो मैं दोनों सरकारों को जिम्मेदार ठहराता हूँ, चाहे वो नगर निगम सरकार हो, चाहे वो दिल्ली सरकार हो, चाहे वो केंद्र सरकार हो। रूल रेगुलेशन सख्त कर देने चाहिए थे। ग्रीन पटाखे के अलावा कोई और पटाखा अगर फोड़ेगा तो उसके ऊपर बैन लगेगा। अगर बच्चा फोड़ेगा तो माँ बाप को उसका जुर्माना भरना पड़ेगा। जैसे अभी किया था एक सर, सरकार ने जो एक रूल बनाया कि बिगर लाइसेंस के नाबालिग बच्चा अगर कोई गाड़ी चलाता है, टू व्हीलर या बाइक या फोर व्हीलर, तो उसका जुर्माना माँ बाप को भुगतना पड़ता। इसी तरीके से आने वाले समय के अंदर ऐसा ही कानून बना देना चाहिए। अगर बच्चा पटाखा, ग्रीन पटाखे के अलावा कोई पटाखा फोड़े, पोल्यूशन पटाखा फोड़े, रावण बम फोड़े, बड़े बड़े बम फोड़े जिससे ज़्यादा पोल्यूशन होता है, तो उसके लिए जुर्माना भरना पड़ेगा।
सर बात करें दोनों पार्टियाँ हैं, बीजेपी और आम आदमी पार्टी दोनों सत्ता में हैं, लेकिन वो आपस में ही एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप करते हुए लड़ती रहती हैं, लेकिन कोई जनता के बारे में क्यों नहीं सोचता, इस पर आपकी क्या राय है?
देखो, पोल्यूशन तो अगर होता है तो जो सरकार में बैठे उनके लिए भी होता है, लेकिन वो आँख पे पट्टी बाँध लेते हैं, ये बड़े दुख का विषय है। इन लोगों को, चाहे वो बीजेपी सरकार हो नगर निगम की, चाहे वो दिल्ली सरकार हो केजरीवाल की, इन दोनों को बैठ करके समझौता करना चाहिए, क्योंकि पोल्यूशन तो हमारी ही जनरेशन के अंदर जा रहा है, नेता अभिनेता की जनरेशन के अंदर जा रहा है, हमारी सांसों के द्वारा जा रहा, तो हमें उससे रोक लगानी चाहिए, जो सुप्रीम कोर्ट भी कहता है। हमें ना कि आपस में लड़ना चाहिए। और फिर हमारे पास सरकारें हैं, नगर निगम है वो चालान कर सकती है, दिल्ली पुलिस है वो चालान कर सकती है, और बहुत सारी संस्थाएँ वो चालान कर सकते हैं। इनके ऊपर सख्त कार्रवाई होनी चाहिए। गलत है ये, बिल्कुल जो गलत है वो गलत है, हम गलत को गलत कहेंगे, न, क्योंकि ये आज हम लोग एक बम के ऊपर बैठे हुए हैं जिसमें से धुआँ निकलने लगा, हम उस धुएँ को खा रहे हैं और मर रहे हैं।
बात करें अभी आम आदमी पार्टी के जो कैबिनेट मंत्री हैं गोपाल राय जी, उन्होंने भी भाजपा पर आरोप लगाया कि भाजपा ने पटाखे जलाए, जबकि भाजपा पार्टी ने खुद ये कहा था कि ग्रीन पटाखे जलाएँ, नॉन पॉल्यूशन पटाखे जलाएँ, लेकिन आम आदमी पार्टी के जो मुखिया हैं केजरीवाल जी, उन्होंने तो सारे ही पटाखे बैन कर दिए। तो इसका कितना असर आपको देखने को मिला लोगों पर?
नहीं, अगर मान लिया जाए आ, किसी भी चीज़ के लिए आप मान लिया जाए बैन करते हैं तो उस पर ज़्यादा कार्रवाई होती है। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पर दिल्ली सरकार ने अगर ये कहा है कि सारे पटाखे बैन कर दिए जाए, और ऊपर से फिर दिल्ली सरकार के मंत्री गोपाल राय जी या और कोई भी मंत्री हो या और दिल्ली सरकार के कोई भी व्यक्ति अगर ये कहता है कि बीजेपी सरकार ने पटाखे फुड़वाए, तो फिर दिल्ली सरकार ने जो इतने सारे वॉलंटियर छोड़े थे उनकी इमरजेंसी ड्यूटी लगाते रातों में, उनकी इमरजेंसी ड्यूटी लगाते, इतने वॉलंटियर लगा रखे हैं, उनसे ये पता लगाते कि किसके कहने पे छूट रहा है, कौन छुड़वा रहा है, पर्सनल छोड़ रहे हैं। तो किसी के पर सरासर इल्जाम लगाना, किसी को हाँ इस तरीके से कहना, इस पटाखों के अंदर भी राजनीति खेलना, तो ये बिल्कुल सरासर गलत है। पटाखे लोग जो जलाएँगे अपनी मर्जी से ही तो जलाएँगे, हम सरकारों के ऊपर दोष मढ़े तो गलत बात है। अब वो बच्चों के अंदर उत्साह आ जाता है, माँ बाप पैसे खर्च करते हैं, 500 की जगह 1000 के पटाखे मंगाते हैं, 1000 की जगह 2000 के मंगाते हैं। जब माँ बाप को, को जुर्माना भरना पड़ेगा, जब सरकार, दिल्ली सरकार, दिल्ली सरकार के पास भी अपनी एक पावर है, जो वॉलंटियर तैयार कर रखे थे अभी वो इन्होंने जो नॉन मास्क का चालान नहीं काटा है, दिल्ली सरकार ने नहीं काटा, अपने छोड़ देते वॉलंटियर, एसडीएमओ की ड्यूटी लगा देते हैं, और जितना डिपार्टमेंट है दिल्ली सरकार का लगा देते हैं, किसी ने रोका थोड़ी ना। तो ये बहुत बड़ी बातें हैं कि क्या नाम है, किसी पे नाम मत मढ़ो, हमें पोल्यूशन से बचना, धूल से पोल्यूशन से बचना, धुएँ से पोल्यूशन से बचना, शोर पोल्यूशन से बचना, हमें खुद बचना है। इस पर हमें सबको बैठ कर मंथन करना पड़ेगा और सरकारों का हमें मान सम्मान करना पड़ेगा, सरकारों के बनाए हुए कानूनों का नियमों का पालन करना पड़ेगा।
सर बात करें अब दिवाली का त्यौहार जो गया, इतने पॉल्यूटेड पटाखे जलाए गए, लेकिन आप क्या संदेश देना चाहेंगे, क्या कहना चाहेंगे उन लोगों के लिए कि जी आगे जो पॉल्यूशन है उसको कम करें, जिससे कि सांस लेने में लोगों को दिक्कत ना हो, परेशानी ना हो, तो उनके लिए आप क्या संदेश देना चाहेंगे?
मैं उनके लिए ये संदेश देना चाहूँगा, देखो जो फूट गए, जो फट गए, वो तो कह रहे अब कुछ नहीं कर सकते, लेकिन अब आगे के लिए हम एक काम जरूर कर सकते हैं कि अब जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पर अपने पर्यावरण को हम लोग कैसे साफ करें, क्योंकि अगर पर्यावरण साफ रहेगा तो अच्छी हमें आबो हवा मिलेगी, प्रकृति हमें अच्छी आबो हवा देगी। जितने लोगों ने पटाखे फोड़े हैं, जितने भी लोगों ने पटाखे फोड़े हैं, मैं उन सबसे एक अपील करता हूं कि एक पेड़ अपने आसपास छायादार लगा करके ये साबित कर दे कि अगर हमने इस पर्यावरण को खराब करा है तो हम ही इसी पर्यावरण को सही करेंगे। एक पेड़ लगाए, वो भी छायादार लगाए, जो आने वाले पांच साल में, दो साल में वो तैयार हो जाए और ये कह सके कि मेरे बच्चा पटाखा फोड़ता था लेकिन मैंने उससे ज्यादा पेड़ लगा दिए हैं। तो ये मैं एक संदेश देना चाहता हूं सभी मानव जाति के लोगों से, सभी समझदार बुद्धिजीवी लोगों से, जो लोग दिवाली में आस्था रखते हैं, दीप उत्सव में आस्था रखते हैं, त्योहारों में आस्था रखते हैं, वो सब लोग अपने आसपास में एक एक दो दो पेड़, ये नहीं कि लगा के उसे छोड़ दें, लगा के उसे बड़ा करके दिखा दें और कह दें कि ये छाया हुई है और इससे पर्यावरण में हम चेंजिंग लाएंगे। ये संदेश देना चाहता हूं।
जिस तरह से सुदेश सूद जी ने हमारे को बताया कि जो पॉल्यूशन बढ़ रहा है, उन्होंने एक बहुत अच्छी बात कही, उनके लिए संदेश दिया जनता के लिए, अपनी क्षेत्रीय जनता के लिए कि आप एक पेड़ ज़रूर लगाएं, हर घर में एक पेड़ लगाएं, जिससे कि जो यहाँ का वातावरण है वो शुद्ध हो, ठीक हो और आगे जो लोगों को सांस लेने में दिक्कतें हैं उस परेशानी से निजात मिल सके।